असलम अलीकूम स्रीकाल नमस्कार हमारा नीव सेनर में आप से भाई का स्वागत है तो कैसे हैं आप लोग हमारे प्यारे भाई उम्मीद करता हूँ आप लोग खेरे से होंगे और ठीक ठाक होंगे अब इस वीडियो में हम जानेंगे सौधी अरब आने के लिए क्या डायवर की जोब अच्छी है या नहीं है डायवर का जोब में आते हैं तो सौधी अरब में आपको क्या क्या काम करना परेगा और कितनी आपकी सेलरी होगी और काम करने का बाद आपको सेलरी मिल सकता है टाइम पर या नहीं मिल सकता है उसी के बारे हम आज का वीडियो में बातचीत करने वाला हूँ आप लोगों से मेरे भाई सौधी अरब आने से पहले ये वीडियो जरूर देख लिजेगा और जो लोग सौधी अरफ में है तो उनको खासतर कर जरूर ही देखना है सबसे पहले मैं आपको वताओंगा मेरे भाई खासतर करके साओधी अरब के अंदर ड्राइवर की जौफ के लिए यानि बहुत सारे लोग अभी आये हुए और आने के लिए सोज़ भी रहें अगर इंडिया से आप नया बीजा लगागर के साओधी अरब आते हैं ड्राइवर का जौफ में तो आपको क्या क्या काम करना परेगा पहरी बात तो साओधी अरब में ड्राइवर का काम में आने के लिए आप ड्राइवर का काम में आया है तो आपको उनका घर का जो काम होता है कफिलो का यानि सौधी का जिस घर में आप काम करने के लिए आये हैं उसका घर में जितने सारे काम है सारे काम डैवर को ही करना होता है सारे काम कैसे मतलब जैसे की सुवे आप उड़ते हैं सौधी का जो बच्चे होते हैं उनको स्कूल छोड़ना होता है स्कूल छोर करके जब आते हैं थोरे दिर आप बैठते हैं बैठने के बाद आप नास्तास्ता कर लेते हैं उसके बाद सौधियों का जो घर का समान खतम हो जाता है उनको लेने के लिए आपको ही जाना होगा आप समझ सकते हैं सारे समल जब उनको आप लाकर के देते हैं उसके बाद फिर आप अपना घर पे आते हैं थोरे दिर आराम करने के लिए आप सोचते हैं उसके बाद फिर आपको अपना खाना खुद ही बनाना पड़ता है खाना बना करके फारिक भी नहीं होते हैं उसके बाद फिर से फोन आ जाता है आपका कि भाई बच्चे का मदरसे से वापस uncles लाना है अभी तक आपまぁते है जल्दी-जल्दी आप उनका बच्चे को लेने के लिए जाते हैं तो मदरसा से फिर बच्चे उसको लेकर आते हैं उनको लाते लाते हैं तक comparable एक दो बज़ जाता है, दो बज़े फिर आप अपना घर पे आते हैं, दो बज़े आने का बाद फिर आप अपना थोड़ा सा टाइम निकाल करके खाना खाते हैं, खाना खाने का बाद थोड़ी सी आप इंतजार करते हैं, इंतजार यानि आराम करते हैं, आराम करने का बाद कोई समान खड़ने के लिए जाना होगा कहीं पर उनको जाना होगा तो आप डाइवर हैं तो उनको साथ में आपको ले करके जाना होगा उसके बाद फिर आप उसका इंतजार कर रहे हैं बाहर में बैड़ करके बाहर में इंतजार करते करते बहुत सारे लोग ठक भी जाते हैं और किना जाने क्या-क्या बोल भी देते हैं है उनको भी आपको को ही सेकश quantum होता है क्योंकि बहुत पर सारे लोग जो सौधी अरब में का काम करते हैं तो ulent करके जबर आप लोग बताएं कि यह सारे कहategorie का काम आप लोग करते हैं या नहीं करते हैं और जो लोग अभी आएंगे साथcü अरब में उनको वी ये काम करना होगा इतने सारे काम करने का बावजूद तो आपको सेलरी कितने मिलेगी पता है आपको जादा से जादा अगर नए लोग जो आएंगे उनको 1500-600 रियाल सेलरी मिलेगा साथी अरब के अंदर जो लोग पुराना है उनको आठारा यानि 1800-2000 रिय जादा से जादा इतनी तंखा होती है सौधी अरब के अंदर ड्राइवर की जो लोग जोग करते हैं तो आप समझ सकते हैं इतने सारे यानि काम करने का बाद आपको इतनी सारे पैसे मिलेगा एक हिसाब से आप अगर देख लिजिए सोच लिजिए समझ लिजिए ड्राइव यो कैसे लगा जुरू बताइए गार